हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत welcome. तो बच्चों, आज मैं कंसेप्ट लेके आई हूँ singular plural. तो ये एक बहुत ही इजी कंसेप्ट है, पर बच्चों को ये जो singular plural है ये जल्दी से याद नहीं होते। तो हम एक trick फॉलो करेंगे जिससे आपको ये याद भी रहेंगे और कभी भूलेंगे भी नहीं। तो वो trick जानने के लिए प्लीज़ वीडियो एंड तक देखें, स्किप मत करें। तो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को SUBSCRIBE करें। तो चलिए पहले देखते हैं singular क्या होता है, plural क्या होता है। singular जब हमारे पास होती है एक चीज़, singular. Plural उसका ज़्यादा, मोर देन वन, टू और मोर। ये तो हो गया इनका मीनिंग। singular का मतलब एक, plural का मतलब दो या दो से ज़्यादा। तो अब singular plural हमें कैसे पता चलेगा कि एक पर्टिकुलर वर्ड का उसका plural कैसे करना है। ये जो singular plural है इसको हमने डिवाइड किया है पार्ट्स में। पहला पार्ट आ जाता है नॉर्मल वर्ड्स, आम बोलने वाले वर्ड्स। सेकंड पार्ट आ जाता है जिसमें हम डिस्कस करेंगे जो वर्ड है, जो नाउन है इसमें, वो उसकी साउंड एस आ रही है, एक्स आ रही है, सी एच और एस एच आ रही है। और थर्ड पार्ट में हम डिवाइड करेंगे अगर वो पर्टिकुलर नाउन के पीछे वाई लगा हुआ है। तो आगे इसमें हम नॉर्मल वर्ड्स पहले लेते हैं। तो नॉर्मल वर्ड्स कौन से होते हैं? नॉर्मल वर्ड्स जैसे हम रूटीन में यूज़ होने वाले, जिसके पीछे ना तो वाई लगा हो ना C H, S H, S और एक्स, किसी की भी साउंड ना हो, इन सब के बिना वो होगा हमारा नॉर्मल वर्ड। फॉर एग्जाम्पल हम पहले यहाँ पे लेते हैं नॉर्मल वर्ड्स। हमारे पास वर्ड है फ्रेंड। फ्रेंड ये हमारा किस कैटेगरी में आ गया? नॉर्मल। आप वर्ड्स भी बोल सकते हैं, नाउन्स भी बोल सकते हैं, वर्ड्स और नाउन्स। फ्रेंड्स, अब इसका plural करेंगे तो सिंपली हम बोल देंगे फ्रेंड्स, सिंपल हमने एस लगा दिया। ट्री, इसका plural करेंगे तो T R double E S, trees. ऐसे ही अगर हम नेक्स्ट देखें, कोई भी वर्ड है जिसकी साउंड हमारे पास आ रही है, उसके पीछे जो लास्ट वर्ड है या उसकी साउंड है वो एस की आ रही है। फॉर एग्जांपल यहाँ लिखेंगे हम S sound words. S sound words में हमारे पास आता है ग्लास, स की आवाज़ आई तो यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर हम जहाँ ये एस की आवाज़ आएगी तो हम सिंपली इसके आगे ई एस लगाएंगे। We use E S in the plural form, G L A double S E S, glasses. अगर हमारे वर्ड का लास्ट में है एक्स तो हम क्या करेंगे, सेम रूल, एक्स है, we use E S, B O X E S, boxes. Next bush, S H की आवाज़ आ रही है, bushes, B U S H E S, bushes, E S लगा दिया। नेक्स्ट हम लेंगे church, C H U R C H, church. तो सी एच की साउंड आ रही है, C H U R C H E S, churches. तो सिंपल आपने ये देखो कितना इजी है, जहाँ पर वर्ड का लास्ट एस है, एक्स है, एस एच की साउंड है और सी एच की साउंड है, तो आपने क्या करना है, उस वर्ड के पीछे ई एस लगा देना है। इस तरह से आपको ये वर्ड्स learn भी रहेंगे और कभी भूलेंगे भी नहीं। तो नेक्स्ट हमने डिस्कस किया था कि एक इसका कि जब हमारा जो नाउन है उसके पीछे वाई लगा हो तो उस केस में हम क्या करेंगे। तो बहुत इजी है, अगर आप इस trick को फॉलो करेंगे तो बच्चों आपको learn हमेशा रहेगा। फॉर एग्जांपल मेरे पास वर्ड है पार्टी, ओके, इसका लास्ट में क्या है, वाई। अब ये देखना है जब भी आपके वर्ड के पीछे वाई है तो उसका पिछला लेटर देखना है, अल्फ़ाबेट देखना है। जैसे वाई है, वाई के पिछला देखो, अगर ये कॉन्सोनेंट है तो आप क्या करोगे, कॉन्सोनेंट बच्चे होते हैं जैसे vowels A E I O U, vowels से दूसरे ए बी सी में हमारे फाइव वॉवल्स हैं, A E I O U. Vowels को छोड़ के बाकी ए बी सी में जितने अल्फ़ाबेट्स हैं those are called consonants. तो वाई है, अगर लास्ट वर्ड ये हमारा वाई आ जाता है और उसके पिछले वाला हमारा कॉन्सोनेंट होता है तो हमने वाई को हटाकर क्या लगाना है, we use I E S, I E S, P A R T I E S, हमने वाई को हटा दिया। नेक्स्ट एक और एग्जांपल लेते हैं, ड्यूटी, फिर वाई, नेक्स्ट उससे पीछे फिर कॉन्सोनेंट आ गया D U T I E S, हमने वाई को हटा दिया और आई ई एस लिख दिया। अब story, S T O R Y, Y है और पीछे उससे पीछे क्या है अल्फ़ाबेट, कॉन्सोनेंट, तो क्या करेंगे, वाई को हटा देंगे। ये आ गया आई ई एस। इसमें क्या हमने यूज़ किया, आई ई एस। अगर सिमिलर कोई वर्ड है वाई वाला जिसके पीछे फॉर एग्जांपल हम लेते हैं डे, अब इसके लास्ट वर्ड तो वाई है पर इसके पीछे कॉन्सोनेंट नहीं वॉवल है जिसके साथ एन लगता है, वॉवल, तो हम क्या करेंगे, तब वाई को हम नहीं हटाएंगे, we do not remove the Y, we write it as it is, D A Y and add S, days. Key, keys, play, plays. अगर वाई से पिछला एल्फ, ये अल्फ़ाबेट आपका वॉवल है तो आप वाई को रिमूव नहीं करेंगे, वाई के साथ एस लगा देंगे, days then keys then plays. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो, सारा कंसेप्ट समझ आए तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.